नमस्कार welcome back to your own channel Wealth SaGa thirty first of October 2024 Deepawali का दिन। Wish you all a very very happy Deepawali. हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा सदैव आपके ऊपर बनी रहे। फिलहाल दोस्तों आज है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर और जैसा कि आप देख पा रहे हैं अक्टूबर का आज है लास्ट दिन, लेकिन market में आज भी प्रेशर दिखाई पड़ रहा है। ऑल्दो ये चीज़ हमने टेलीग्राम चैनल पे आपसे डिस्कस भी करी थी कि Nifty बैंक में 51,800 एक बहुत ही क्रूशियल लेवल है जिसके ब्रीच करने के बाद आपको फ्रेश फॉल दिखाई पड़ सकती है। फिलहाल गिफ्ट Nifty ट्रेड कर रहा है 80 पॉइंट्स डाउन, डाउ जोन्स में भी 14 पॉइंट्स की गिरावट दिखाई पड़ रही है। Nikkei is 180 points down. I want your attention to be drawn towards the level at which Gift Nifty is trading, which is 24,293, जो कि कल की क्लोजिंग से करीब करीब 40-50 पॉइंट्स नेगेटिव ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों कल शाम को हम लोग ने आपको ये रीज़न भी बताया था कि market में इस गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है और इस गिरावट को कैसे ट्रेड करना है, इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लर्निंग वीडियो है। इस वीडियो के, इस Morning Update के वीडियो के लास्ट में मैं इसको पिन कर दूंगा, do not miss it. फिलहाल दोस्तों चूंकि market is sell on rise, इस समय जिन भी stocks में तेज़ी आ रही है, अगर आपको लगता है उसके फंडामेंटल्स में उतना दम नहीं है, रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो उन stocks से दोस्तों निकलने में ही और कैश को फ्री करने में ही भलाई है। दोस्तों बात करें हम लोग टॉप गेनर्स की, तो टॉप गेनर्स में कल के दिन थे ए बी कैपिटल करीब करीब साढ़े पाँच परसेंट ऊपर था, अडानी एंटरप्राइजेस चार परसेंट ऊपर था, Marico was three and half percent up, Manappuram finance was three and half percent up. Top losers के बारे में बात करें, एम सी एक्स साढ़े छः परसेंट डाउन था। अब दोस्तों गोल्ड और सिल्वर में जो मैक्सिमम बाइंग, बाइंग है as far as India is concern वो हो चुकी है, दीपावली फंक्शन इज ओवर। लेकिन अगर आप गोल्ड को मैं आपको दिखाऊंगा जिस तरीके से गोल्ड भाग रहा है, अभी सिल्वर ने थोड़ी सी शांति पकड़ ली और गोल्ड ने अपनी तेजी पकड़ ली है। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग कल के दिन और जो टॉप लूजर्स थे उसमें थे Dixon technology five percent up. Dixon technology मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म की तेज़ी इसमें कंप्लीट हो चुकी है। I personally feel Dixon technology, जैसे कि हमने स्टडी भी किया था, बारह हज़ार तक के लेवल से आपको डिक्सन टेक्नोलॉजी में एक्सपेक्ट करना चाहिए। And I want, I don't want, actually I want also, but according to me Dixon technology deserves fall of approximately fifteen to twenty point, fifteen to twenty percent. Voltas में चार परसेंट की गिरावट थी कल के दिन। इसके अलावा Cipla was also four percent down. वहीं बात करें हम लोग कमोडिटी सेक्शन की, तो जैसा कि मैं अभी डिस्कस कर रहा था कि गोल्ड में आग लगी हुई है, गोल्ड ने एट्टी थाउजेंड के लेवल्स पर पहुंचने की तैयारी कर दी है। वहीं सिल्वर के बारे में बात करें, एक लाख के लेवल्स, एक लाख के टारगेट्स को ऑलरेडी वो अचीव कर चुका है और यहाँ से कोई भी ब्रेकआउट वन लाख के ऊपर सीधे सीधे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की तैयारी होगी। क्रूड ऑयल के बारे में बात करें तो कल के दिन क्रूड ऑयल में थोड़ा सा उछाल था, लेकिन क्रूड ऑयल ऑलरेडी अच्छा खासा गिरा हुआ है। कल के दिन नेचुरल गैस में भी थोड़ी सी माइनर सी फॉल दिखाई पड़ रही थी। Indian rupee is at all time low, eighty four रुपीज़ ज़ीरो एट पैसे पर डॉलर के प्राइस पर ट्रेड कर रहा है Indian rupee against US dollar. इसके अलावा यूरो के अगेंस्ट भी इंडियन रुपी में वीकनेस दिखाई पड़ रही थी, माइल्ड सी स्ट्रेंथ इंडियन रुपी में as against Great Britain pound. दोस्तों कल है मुहूर्त ट्रेडिंग का दिन और कल हम लोगों ने एक बहुत ही छोटा सा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और पावरफुल सेशन रखा हुआ है। तो अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं प्राइस सेशन का, so you can be part of our family, you can contact us on our WhatsApp nine seven zero seven five three one nine seven nine. इसके अलावा मुहूर्त ट्रेडिंग हम लोग सभी स्टूडेंट्स और अपने मेंबर्स के साथ करेंगे। So if you want to join us you can be our member, और अदरवाइज अगर आप हमसे फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, you can open the free of cost demat account और हमारे लाइफ टाइम मेंबरशिप का भी पार्ट बन सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं हम लोग Nifty फिफ्टी के बारे में। तो Nifty फिफ्टी में 126 पॉइंट्स की गिरावट थी, क्लोजिंग हुई थी 24,340 पे। दोस्तों कल के दिन अगर आपने Morning Update देखा और प्रिसाइजली मैंने 24,300 के लेवल्स को बोला था कि लेवल्स आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। सिमिलरली मैंने Bank Nifty के बारे में बोला था कि 52,000 के लेवल्स ब्रीच करेंगे तो प्रिसाइजली आपको 51,800 के लेवल्स दिखाई पड़ेंगे। क्लोजिंग कहाँ हुई? 51,807। तो 51,807 के लेवल्स इंपॉर्टेंट है, ये ब्रीच करता है 300 पॉइंट की गिरावट एक्सपेक्ट करनी चाहिए। कई सारे लोगों ने कल के दिन पुट होल्ड करके रखा हुआ है, अच्छी बात है। देखो दोस्तों ऐसा है, ये market ऐसी है जहाँ पर risk is equal to reward. अगर आपने ओवरनाइट रिस्क लिया है आपको रिवॉर्ड मिलेगा, लेकिन आपने सिर्फ ब्लाइंड ट्रेड नहीं लिया है, उसके पीछे का रीज़न है, रैशनल है। 51,800 is an important level जो कि ब्रीच हो गया था। चार्ट पे जो मैंने अभी आपको वीडियो बताया है उस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी कल के दिन ही थी। सो 51,500, 51,300 are the important support levels. ऊपर के लेवल पे 52,000 is an important resistance level, breach करता है 250 पॉइंट्स की अपसाइड आपको दिखाई पड़ सकती है। So these are the important pivot level points. F I S ने कल के दिन सेलिंग करी थी 4613 करोड़ की, डी एस की तरफ से बाइंग थी 4518 करोड़। इंटरेस्टिंग चीज़ भी कह सकते हो, खतरनाक चीज़ भी कह सकते हो, विक्स 15 के ऊपर चला गया है। विक्स कभी भी 15 के ऊपर जाना is always considered negative and it is considered non conducive for investment, क्योंकि market में जब इन्वेस्टमेंट uh, लोग करते हैं उनको उथल पुथल नहीं चाहिए, वॉलेटिलिटी नहीं चाहिए, और वॉलेटिलिटी जब बढ़ती है तो लोग इन्वेस्टमेंट अवॉइड करते हैं। That's precisely I am telling you कि इस समय market में सेल ऑन राइज है। जो कचरे stocks हैं दो तीन दिनों में अच्छी खासी तेज़ी हुई है शॉर्ट कवरिंग के चलते। ऊपर के लेवल पे भाई निकलने का समय है कचरे के stocks में, और नीचे के लेवल पे अच्छी क्वालिटी ऑफ stocks को एक्यूमुलेट करने का समय है। फंड रेजिंग की न्यूज़ अरविंद स्मार्ट स्पेसेस में है। अडानी पावर ने लंबा 25 इयर्स का एग्रीमेंट किया है of power supply with Maharashtra state electricity distribution company.
लार्सन के कल के दिन रिजल्ट्स आए थे, प्रॉफिट पाँच परसेंट ऊपर है, रेवेन्यू इक्कीस परसेंट ऊपर है, इससे ज़्यादा की एक्सपेक्टेशन भी नहीं है क्योंकि स्टॉक भी काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट कर रहा है। टाटा पावर का प्रॉफिट छः परसेंट बढ़ा है, रेवेन्यू बिल्कुल फ्लैट है, लेकिन मार्जिन एक्सपेंशन अच्छा हुआ है, उन्नीस परसेंट से करीब बाईस तेईस परसेंट के आसपास मार्जिन एक्सपैंड हो गया है। जी आर इंफ्रा को फ्रेश ऑर्डर मिला है वन एट एट सिक्स करोड़ का, आर वी एन एल को फ्रेश ऑर्डर मिला है टू हंड्रेड एटी फोर करोड़ का। विप्रो ने कोलैबोरेशन किया है विद माइक्रोसॉफ्ट एंड सैप, ये दोनों दोनों यूएस कंपनीज हैं, ज़बरदस्त कंपनीज हैं, और उनके साथ कोलैबोरेशन करके उनके डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करेंगे। इसके अलावा मधुसूदन केला एक हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल हैं, एक रेप्यूटेड इन्वेस्टर हैं, उन्होंने 0.97 परसेंट का स्टेक बाय किया है इन गोदावरी बायो। अब कई सारे लोग कहेंगे कि सर क्या आप गोदावरी बायो बाय कर लें। दोस्तों ऐसा है, मधुसूदन केला की जो नेटवर्थ है और आपकी नेटवर्थ में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो मधुसूदन केला जी ने भैया सोचा है कि यार थोड़ा सा डाल देते हैं यार गोदावरी बायो में, नहीं चला तो काट देंगे पोजीशन। लेकिन हो सकता है आपकी जो कैपिटल हो एक लाख हो और एक लाख में आप पचास हज़ार झोंकना चाह रहा हूँ गोदावरी बायो में, तो देख लो बहुत अच्छे stocks बहुत अच्छे प्राइसेस पे अवेलेबल हो चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों कल के दिन कुछ पुअर रिजल्ट्स थे, बायोकॉन प्रॉफिट से लॉस। यार बायोकॉन को मुझे समझ नहीं आता यार, बहुत ही ज़्यादा इसकी हालत ख़राब है, मतलब कभी प्रॉफिट में आ जाएंगे झटके से, कभी फिर लॉस में आ जाएंगे। That's not how good companies are managed run, I don't know, मतलब समहाउ uh, थोड़ा सा कुछ इशू तो है। टोरेंट फार्मा के बारे में बात करें तो प्रमोटर्स ने कल के दिन अपने स्टेक को सेल किया है 2.9 परसेंट स्टेक को। जो स्टॉक बैन में है उसमें है India Mart, P E L, I D F C First, P N B and R B L bank. Manappuram वगैरह आउट हो गए हैं। जिनके आज रिजल्ट्स आने हैं उसमें तीन चार ही रिजल्ट हैं। दिवाली के दिन कौन रिजल्ट निकालता भाई? नारायण हृदयालय भाई ये तो बड़ा ही पब्लिक का, का काम कर रहे हैं तो निकाल भी सकते हैं। Tata investment, B F utilities. So ये वो सारे के सारे कंपनीज हैं जिनके की रिजल्ट्स आज के दिन आने हैं। कल के दिन जो रिजल्ट्स आए थे उसमें है लार्सन, टाटा पावर, मैंने आपके साथ डिस्कस ही किए। कोई ऐसे खास अच्छे रिजल्ट्स थे नहीं जिसको कि बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जाए। नॉट विद स्टैंडिंग दोस्तों जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं मैंने डिस्कस किए, जिन stocks में नज़र रखनी है वो भी मैंने आपके साथ डिस्कस करी। So you can consider joining us, links are in description. कल के दिन की तैयारी कर लो, कल है हमारा trading session from six P M to seven P M और दो तारीख को छुट्टी है, ठीक है। That's all from my side friends, thank you so very much, bye bye for now.